हेलो दोस्तों नमस्कार मेरे टेर्स गार्डन में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं कि हमने जो पौद तयार करी है उसे किस समय पर लगाएं किस तरह लगाएं और किस तरह की मिट्टी में लगाएं ये सारी जानकारी आज लेंगे तो आईए जानते हैं कि ये कु और पहले मैंने इसे डिस्पोजर ग्रास में लगाया था अब इसमें ट्रांसफर कर दिया है सारा वीडियो में दिखाना पॉसिबल नहीं होता है क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है तो मैंने इसे पहले ही लगा लिया है लेकिन एक बैग में तयार करके जरूर यह देखिए मैंने मूली में लगाई है यह यह बंड पर यह लगा सकते हैं और एक सीजन में आराम से चल जाते हैं चोड़ी चुछंगी जो भी फूल आप उन्हों पर हना यह देखिए और ये 3-4 cm करीप हो गई थी तो मैंने लगा दिये हैं और ये जो है ये ये मेरी पुरानी पौत थी तो मैंने सुचा चलो इसको भी लगा के देखती हूँ इस बार तो मिर्शी का सिजन ही नहीं था तो मेरा अच्छे से लगई ही नहीं तो ये देखिए और ये मूली देखिए कुछ लोग कहते हैं कि मूली ऐसे लगी ही नहीं पाती कि जिस गमले में लगाए हैं उसी में रहने दो खाड कर लगाएंगे तो नहीं लग पाएगे लेकिन ये रिजल्ट आपके सामने हैं ये लग जाती है बहुत अच्छे से और ग् हो जाती है और हम इसमें जो भी पौदे लगाएंगे वो नीचे से ही जड़के द्वारा पोशन ले लेंगे तो ये बहुत ही अच्छा होता है इस तरह से एक लियार आप पंडे की लगा दीजिए उसके बाद ही मिट्टी डाले और ये देखिए और इसमें ड्रेनेश करना बिल्कुल ना भूले ब्रेनेश होल होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो ये जो मैंने मिट्टी तयार करी है इसमें मैंने 60% मिट्टी ली है और 40% करी गुबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट आप डाल सकते हैं ये देखिए कितनी बढ़िया भुरूरी मिट्टी बनकर त हैं रखिए कि मिट्टी आप थोड़ा दबा कर भरें अच्छी तरह से एयर नहीं होनी चाहिए वरना आपका पौदा भी खराब हो सकता है तो थोड़ा अच्छे से प्रेस करके दबा के भरे तो ज्यादा अच्छा है ऐसे तो पौधे लगाना सबको आता है लेकिन जो नए नहीं आता है उसके लिए वीडियो है अधिकतर लोगों की परिशानी होती है कि कुछ लोग कहते हैं कि पौधे लगाने के बाद या तो ग्रोथ नहीं होती है यह सूख जाते हैं तो इसकी वज़य यह होती है कि आप ज्यादा पानी दे रहे होते हैं या फिर जो मेटी तया होनी चाहिए यह दियान रखे या फिर इसमें दो से तीन पतिया आ गई हो तभी आप लगाएं और यह देखिए इस तरह से मिट्टी मैंने तयार कर ली है दबा दबा के बिल्कुल भी यह नहीं होनी चाहिए और इसमें मैं आग भिंडी लगा के आपको दिखा रही हूँ बिंडी कुछ लोग कहते हैं कि डैरेक्ट लगा लो वैसे भी आप लगा सकते हैं लेकिन मैंने पहले इसको अलग से लगा लिया था और अब इसमें ट्रांसपर कर रही हूँ मैं यह देखिए तो इसमें यह जो बैग है तो इस बैग में मैं तीन पौदे आराम से लगा सकत यह देखिए यह दो से तीन पत्ती इसमें आ चुकी है और बस यह अभी लगाने के लिए रेडी है इस तर की पौद आप लगाएं तो आपकी पौद कभी नहीं सुखेगी बहुत अच्छा पौदा तयार हो जाएगा बैक तयार कर रहे हैं इसमें पौद की हाइट की इसाप से ही मिट्टी डालें जैसे जैसे पौदा बढ़ते जाएगा हम उसमें मिट्टी एड़ करते जाएंगे क्योंकि पौधा बड़ा होगा तो उसको सपोर्ट की भी जोरत होगी तो हम मिट्टी फेड डालेंगे और पानी देते समय विश्य ध्यान दे कि पानी बहुत आराम से धीरे धीरे देना है वरना अभी आप पौधा लगाएं है तो उसकी जड़े जम नहीं पाएगी और सवधानी से देना है इसको अब एक बार अच्छे से पानी दे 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 उसके बार जब मिट्टी 2-3 इंच सूख जाए तब ही आप दो बार बार इसमें पानी ना दो क्योंकि जब तक की जड़ लगना जाए तब तक आप इसमें पानी कम ही दो तो अच्छा होगा वरना जड कि वेल बारिस की हरासी होने लगी है है तो मैंने दूसरे तयार कर ल۹ ली थैश से वह बैग को यह जो अयद से देख BUT देख रहे हैं यह बैग और बैक की तरह इसको भी मैंने तयार कर लिया है नीचे कंड़ेक लेया और फिर मिट्री डालकर इस वह इस तरह से तयार किилось है और इसमें ओलू लगाने वाली हूं आलु भी हम grow बैग में आराम से लगा सकते हैं जरूरी नहीं कि इसके लिए गमले च्वारी की पैधु में अच्छे ए लह पर आलू लगें नहीं यहीं से जो अवप में लिए आ जाए में और यहां जिस बॉली बैग में लगाने वाली हूँ इस तरह से आप भी लगा के देखिए बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं यह देखिए और इसके लिए आप मिट्टी कम ही रखें अभी जैसे जैसे पौदा बढ़ेगा वैसे वैसे हम इसमें मिट्टी एड़ करते जाएंगे लुको इस तरह से लगाना है और थोड़ा घना ही लगाएं क्योंकि कई बार आलू खराब भी हो जाते हैं तो थोड़ा घना रहेगा तो ज्यादा अच्छा है यह देखिए इस तरह से इतना डिस्टैंस इसमें होना चाहिए और उपर से एक लेयर मिट्टी की डाल देंगे पानी डाल देने पानी उगने तक इसमें ज्यादा पानी ना दे परना आलू खराब हो जाएंगे आपको लग रहा है कि सूख रही है मिट्टी तभी पानी दे यह देखिए तो चलिए वीडियो खतम करते हैं और यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को स